हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम फाइंड करने वाले हैं कैसे किसी सिग्नल का इवन पार्ट फाइंड करते हैं और odd part find करते हैं। पिछले वीडियो में हमने इसके बारे में जाना था कि इवन पार्ट क्या होता है, odd पार्ट क्या होता है। इसमें उसी से रिलेटेड क्वेश्चन करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है x t is equals to one plus t का क्यूब इंटू कोस की पावर थ्री टेन टी। तो हमको इस ये एक सिग्नल है, तो इसका क्या बताना, odd पार्ट और इवन पार्ट फाइंड करना है। तो एक्स टी दे रखा है, सबसे पहले क्या करेंगे, सेकंड फाइंड करेंगे उसका रिवर्सल। टी की जगह क्या कर देना, बस टी की जगह माइनस टी पुट कर देना। तो टी की जगह माइनस टी पुट करो, तो वन प्लस टी की जगह माइनस टी पुट करो, कोस की पावर थ्री टेन, ये कितना हो जाएगा माइनस टी, ठीक है, इतना हो गया। तो x माइनस टी कितना आ गया, वन माइनस टी का क्यूब। और एक चीज पता होना चाहिए, कोस जो हो जा, होता है इवन फंक्शन होता है, यानी cos minus theta is equals to क्या होता है कोस थीटा, और sine minus theta equals to होता है माइनस साइन थीटा, ठीक है। ये क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। तो कोस इवन फंक्शन है तो उसका माइनस क्या हो जाएगा, प्लस आ जाएगा, यानी कोस की पावर थ्री टेन टी ये आ जाएगा। तो एक्स टी आ चुका है, एक्स माइनस टी आ चुका है। तो इवन पार्ट कैसे निकालते हैं, पहले एक्स इवन को ई से लिखता हूँ मैं, even part of x t होता है one by two x t plus x of minus t. तो ये होता है इवन पार्ट का फॉर्मूला। बस इसमें वैल्यू रख दो, एक्स टी की वैल्यू कितनी आई है, one plus t cube cos की power tan t plus next क्या को एक्स माइनस टी की वैल्यू कितनी है, वन माइनस टी का क्यूब कोस की पावर थ्री टेन टी, इतना आ जाएगा। मैं क्या करता हूँ, एक्स की पावर कोस की पावर थ्री टी कॉमन ले लेता हूँ, वन बाई थ्री कोस की पावर थ्री टेन टी मैंने कॉमन लिया, कितना बचेगा अंदर वन प्लस टी का क्यूब और यहाँ से वन माइनस टी का क्यूब। तो टी का क्यूब से टी का क्यूब कैंसिल, वन प्लस वन हो गया टू, टू से ये टू कैंसिल, मैं पूरा लिख देता हूँ एक बार, वन बाई टू कोस की पावर थ्री टेन टी, इससे टी का क्यूब से टी का क्यूब कैंसिल और वन इंटू हो जाएगा वन टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो एक्स इवन पार्ट कितना आ जाएगा, कोस की पावर थ्री टेन टी, ठीक है, ये हो जाएगा इवन पार्ट। odd पार्ट निकालो ऐसे ही, ओ ओड को मैं ओ से रिप्रेजेंट करता हूँ, बस उसमें क्या आ जाएगा, बीच में माइनस आ जाएगा, X T minus minus T, ठीक है। यहाँ पे भी बीच में माइनस आ जाता है, तो ये कितना आया, one plus ten cube, one plus T cube cos की power three tan T minus one minus T का क्यूब कोस की पावर थ्री टेन टी। अब ये आ गया बाहर, कितना आ गया, कोस की पावर थ्री टी कॉमन लिया मैंने, वन बाई टू कोस की power three tan T common लिया, कितना बचेगा, one plus T cube, minus के अंदर मल्टीप्लाई की तो माइनस वन प्लस टी का क्यूब हो जाएगा, वन से वन कैंसिल वो हो गया two T cube tan T, ये कितना हो जाएगा टू टी क्यूब, टू से टू कैंसिल, कितना आ गया ये Even odd पार्ट इसका टी का क्यूब इंटू कोस की पावर थ्री टेन टी, ठीक है। इस टाइप से फाइंड करते हैं इवन और odd part फाइंड। टी की जगह माइनस टी पुट कर फाइंड अप करके फिर फॉर्मूला लगा देते हैं सीधा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए इस बार ग्राफिकल क्वेश्चन है, इस ग्राफिकल क्वेश्चन का फाइंड करना है इवन और odd पार्ट। कैसे फाइंड करते हैं देखो, एक्स टी दे रखा, सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, X of minus T find करेंगे। तो X of minus T find कैसे करने के लिए टी की जगह मैं माइनस टी पुट कर दूंगा, तो X T X of minus T कितना हो जाएगा, देखिए इधर, जब भी टी की जगह माइनस टी पुट करना हो तो क्या होता है, जो प्लस पे पॉइंट है एक्स एक्सिस पे, ठीक है, वो आ जाता है माइनस पे, जो माइनस पे वो चले जाता है प्लस पे, तो ये प्लस टू आ जा आ जाएगा इधर माइनस टू पे, और ये माइनस टू आ जाएगा इधर, ठीक है। बाकी का और कोई यहाँ पे कोई चेंज नहीं होता है एम्पलीट्यूड में, बाकी का एज it is उतरता है, इसको एज it is उतार दो। यहाँ पे देखिए इस सिग्नल पे कोई फर्क नहीं पड़ा, इसलिए एक जैसा था। अब देखिए नेक्स्ट पार्ट क्या करते थे, इवन पार्ट निकालते थे, तो इवन पार्ट निकालो, एक्स इवन पार्ट कितना होता है, one by two X T plus X of minus T. X T और एक्स और एक्स माइनस टी को ऐड करना, फिर क्या कर देना, उसको हाफ कर देना। देखो कैसे करेंगे, पहले जीरो पे देखो वैल्यू क्या है, जीरो पे इसकी वैल्यू है, पहले इसकी देखो टू और इसकी वैल्यू है टू, तो टू प्लस टू हो गया फोर, फोर को टू, टू और प्लस टू फोर, फोर को टू से डिवाइड किया तो कितना आएगा, टू आएगा, ठीक है। तो हमें जीरो पे तो वैल्यू पता चल गई कितनी होगी, टू। अगला के, कौन से पॉइंट है, जो जो पॉइंट है उस पर निकालते हैं। यार टू पे वैल्यू टू है इसकी, टू पे टू है, तो फिर यहाँ पे टू पे कितनी आ जाएगी, अगेन टू आ जाएगी, ठीक है। ऐसे ही माइनस टू पे कितनी आ जाएगी, सेम आ जाएगी।
तो ये बस वैल्यू आ गई, इवन पार्ट आ गया इसका, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा इसका इवन पार्ट। इस टाइप से फाइंड करते हैं, बहुत आसान है। नेक्स्ट, अगर odd part find करना तो odd के लिए देखिए odd पार्ट कैसे फाइंड होगा। देखिए जैसा signal था वैसे ही आ चुका हमारा। अब तक देखते हैं odd पार्ट में क्या आता है। जीरो पे इसकी वैल्यू टू है, इसकी जीरो पे कितनी है टू, टू में से टू गया तो odd पार्ट का फॉर्मूला क्या होता है one by two X T minus X O minus T, ठीक है। तो जीरो पे वैल्यू टू टू है तो two minus two zero zero divide by two कितना आएगा टू, ठीक है। ऐसे टू पे वैल्यू कितनी है, टू पे वैल्यू टू है, टू यहाँ पे देखिए यहाँ पे टू पे, यहाँ और कहाँ पे, यहाँ पे वैल्यू टू, यहाँ पे टू, टू माइनस टू गए तो zero, zero divide by two zero, two minus two, यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू है, टू माइनस टू जीरो, ठीक है। तो जीरो आ जाएगा। यानी इस पार्ट में ये जो signal था even signal था, odd पार्ट तो इसका आया ही नहीं, तो signal हमारा इवन था इसलिए odd पार्ट क्या आया जीरो आया है, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे signal क्या है हमारा, signal है even, so odd part will be zero. इसी वजह से क्या आया odd पार्ट जीरो आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं इसी टाइप से। देखिए वो टाइप ये कौन सा है डिस्क्रीट का, डिस्क्रीट का देखते हैं। देखिए डिस्क्रीट का कैसे करते हैं। सबसे पहले अगर जहां पे डिस्क्रीट का क्या रूल है, जहां पे एरो दे रखा होगा वो वैल्यू होती है एन इक्वल्स टू जीरो, ठीक है, वो होती है एन इक्वल्स टू जीरो। अब इधर को n equals to one, n equals to two, इधर n equals to minus one, minus two, minus three, इस टाइप से चलेगा, ठीक है। इसका चाहे तो ग्राफ बना लो, ग्राफिकली सोल्व कर लो या डायरेक्ट भी सोल्व करते हैं। चलो मैं ग्राफिकली समझाता हूँ, ज़्यादा समझ आएगा। पहले एक्स एन को ड्रॉ करो, ये हमारा एक्स एन है, एक्स एन है, ये ड्रॉ करो इसको। क्या क्या दे रखा, एन इक्वल्स टू जीरो पे वैल्यू दे रखी है इसकी वन, और एन इक्वल्स टू वन पे ये एन इक्वल्स टू वन है, ये एन इक्वल्स टू टू है, एन इक्वल्स टू वन पे कितनी दे रखी है टू, और एन इक्वल्स टू टू पे वैल्यू दे रखी है थ्री, ठीक है। ये, ये वैल्यू टू है, ये थ्री है, और इधर n equals to minus one, n equals to minus two और n equals to minus three. Minus one पे वैल्यू फोर है, माइनस वन पे फोर है वैल्यू, और माइनस टू पे थ्री है वैल्यू, माइनस टू पे वैल्यू थ्री है और थ्री पे वैल्यू कितनी है, माइनस टू, तो सॉरी माइनस टू है तो माइनस किधर बनेगा, नीचे की तरफ। यहाँ पे माइनस टू है, किस पे, थ्री पे, माइनस थ्री पे, ठीक है। एक्स एन फाइंड कर लिया, X N, X minus N find करो इसका, एक्स ऑफ माइनस एन। मैंने कहा था जो प्लस वाले पॉइंट पे वैल्यू होगी वो चली जाती है इवन पार्ट पे, और ओड वाली पार्ट, सॉरी जो प्लस पे वाली वैल्यू वो आ जाएगी इधर माइनस वालों पे, माइनस वाली आ जाएगी प्लस पे, जीरो वाली जीरो पे रहेगी। देखिए जीरो पे कितनी है, वन, तो ये वन पे ही रहेगी। नेक्स्ट जो वन वाली वैल्यू है वो आ जाएगी माइनस वन पे, वन वाली माइनस वन पे आ जाएगी, वन, वन पे कितनी है, टू। नेक्स्ट टू वाली वैल्यू माइनस टू पे आ जाएगी जो है थ्री, ठीक है। माइनस वन वाली आ जाएगी प्लस वन पे, वो वैल्यू है फोर। नेक्स्ट माइनस टू पे वैल्यू वाली आ जाएगी टू पे, वो वैल्यू है थ्री। नेक्स्ट थ्री माइनस थ्री वाली आ जाएगी किस पे, थ्री पे, कि, वो कितनी है, माइनस टू। वैल्यू, वैल्यू में कोई चेंज नहीं होगा, बस क्या हो जाएगा, पॉइंट वाले चेंज हो जाएंगे, ठीक है। माइनस वाले प्लस की तरफ चले जाएंगे, प्लस वाले माइनस की तरफ। अब देखिए इधर पहले मैं इवन पार्ट निकालता हूँ, then odd part निकालूंगा। Even पार्ट क्या होता, one by two X N plus X of minus N, ठीक है। हर एक पॉइंट पे निकाल ऐड करते आना आते, पहले जीरो पे शुरू करते हैं। जीरो पे इसकी वन है, इसकी वन है, तो वन प्लस वन हो गया two, two divide by two divide by two यानी वन आ गया। जीरो पे वैल्यू कितनी आई, वन आई, ठीक है, इवन पार्ट की। नेक्स्ट वन पे चेक करो, वन पे इसकी फोर है, इसकी टू है, तो सिक्स हो गया, four plus two six, one पे कितनी आ जाएगी, सिक्स का टू से डिवाइड किया तो थ्री। नेक्स्ट टू पे चेक करो, टू पे इसकी वैल्यू है थ्री, पहले ऊपर देखो टू पे वैल्यू इसकी थ्री है, इसकी है थ्री, टू पे थ्री और थ्री सिक्स हो गया, तो टू पे कितनी आ जाएगी, थ्री बाई थ्री आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट थ्री पे यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी है, जीरो, इसकी थ्री पे वैल्यू कितनी है, minus two, zero plus minus two minus one हो जाएगा डिवाइड करके टू से, ठीक है। तो थ्री पे कितनी आ गई वैल्यू, माइनस वन, आगे तो कोई है नहीं पॉइंट। नेक्स्ट माइनस वन पे इधर वैल्यू है फोर, इधर है टू, तो माइनस वन पे वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री। नेक्स्ट माइनस टू पे चेक करो, माइनस टू पे यहाँ पे थ्री और यहाँ पे कितना थ्री, तो three plus three six, minus two पे सिक्स हो जाएगा, यानी सिक्स का डिवाइड बाय टू ये आ जाएगा थ्री। नेक्स्ट यहाँ माइनस थ्री पे वैल्यू है माइनस टू और यहाँ पे माइनस थ्री पे वैल्यू कितनी है जीरो, तो minus two plus zero minus two रहेगा और टू से डिवाइड करने पे आएगा माइनस वन।
ठीक है, ये क्या आ गया हमारा odd पार्ट आ गया। ऐसे ही मैं देखिए सॉरी even पार्ट आ गया। इसी टाइप से क्या कर दूंगा मैं find odd point, odd part निकाल लूँगा। Odd पार्ट फाइंड करने के लिए one by two X N minus X O minus, बस बीच में माइनस आ जाएगा, कुछ नहीं। जीरो पे वैल्यू यहाँ बनती बनती वन माइनस वन जीरो, ठीक है, जीरो को टू से डिवाइड किया जीरो आ गया। नेक्स्ट वन पे वैल्यू यहाँ पे टू है, टू माइनस फोर कितना बचा माइनस टू, माइनस टू को डिवाइड करो टू से कितना आएगा माइनस वन, तो आ गया माइनस वन। ऐसे ही टू पे देखो वैल्यू, थ्री पे देखो कितनी कितनी है, तो पहले टू पे देखिए यहाँ पे, यहाँ पे थ्री है, थ्री माइनस थ्री हो जाएगा जीरो, ठीक है। थ्री पे चेक करो, थ्री पे इसकी वैल्यू है माइनस टू, सॉरी यहाँ पे देखो थ्री पे वैल्यू इसकी जीरो, इसकी माइनस टू, तो जीरो माइनस टू कितना बचेगा टू हो जाएगा, टू को डिवाइड करेंगे टू से तो आएगा वन, आ गया वन। नेक्स्ट माइनस वन पे चेक करो, ऐसे ही माइनस वन माइनस टू और माइनस थ्री। माइनस वन पे देखो यहाँ पे है फोर, यहाँ पे टू, तो फोर माइनस टू बचा टू, टू को टू से डिवाइड क्या आएगा वन। नेक्स्ट माइनस टू पे चेक करो, माइनस टू पे यहाँ पे थ्री, यहाँ पे थ्री, थ्री माइनस थ्री हो गया जीरो, आ गया जीरो। थ्री पे चेक करो, यहाँ पे थ्री पे कितनी है माइनस थ्री पे माइनस टू, यहाँ पे जीरो, तो minus two divide by two कितना हो जाएगा माइनस वन। इस टाइप से क्या करते हैं odd पार्ट फाइंड करते हैं। देखिए जिस पॉइंट पे होगा बस उसी पॉइंट के उसी के साथ ऐड या सेपरेट करना है, और कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही और thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।